हमना एक ऐसे समाज में जीते हैं जहां पत्थर की मूरत को लगते हैं चपनबोग और भूखे नंगे तरपते सोजाते हैं लोग मजदूर को मजदूर समझे मजबूर नहीं गरीब को काम दीजे दान नहीं और अगर दान देने के चुक हैं तो जीते जी रखत दान दीजे और मरने के बाद अंग दान दे कर किसी मरते हुए को जीवन दान दीजे यही सची देश पक्ती और यही सचा राश्ट्र प्रेम हैं ना सरकार मेरी है ना रब मेरा है ना सरकार मेरी है ना रब मेरा है और ना ही ये बड़ा सा नाम मेरा है बस इतनी सी बात का गुरूर है मुझे कि मैं भारत की हूँ और ये भारत मेरा है और ये भारत मेरा है परंतु एक बेचारिक बीमारी हमाई समाज में मुझे नजर आती है कहा जाता है हम दुनिया के सबसे बड़े लोग तंत्र हैं जहां हिंदू पैदा होते हैं, मुस्लिम सिक और इसाई भी पैदा होते हैं लेकिन बदकिस्मती है अब इनसान पैदा नहीं होते और मेरे विचारों में ना हिंदू की जरुवत है, ना मुसल्मान की जरुवत है राष्ट ने मान के लिए केवल अच्छे इंसान की जरुवत है जरा सोच कर देखिए, ये पेड़, पौदे और शकाएं भी परिशान हो जाएं अगर परिंदे भी हिंदू और मुसल्मान हो जाएं एक शेक्षिंग बिमारी भी हमाई समाज में मुझे नजर आती है और बड़े ये अश्चर्य की बात है जिस तेश ने पुरी दुनिया को तक्षिला और नलंदा दे करके विश्युध्याई शिक्षा की बुनियाद रखी आज विश्व के सौ सवशेश विश्युध्याल में हमारा एक भी विश्युध्याले खड़ा नहीं हो पाता जहां एक और हमारे पास IIT, IIM और NIT जैसे शिक्षन स्थान है तो वहीं दूसरी और इस तेश के गरीबों को बेरुजगारी की जमाद में खड़ा करने के लिए उनकी हाथ में सर्फ शिक्षा भ्यान का जुन-जुना पकड़ा दिया जाता है और मैं बता दूँ इस शैक्षनिक बिमारी का केवल एक कारण वो ये कि हमाएं देश के शिक्षनिती केवल दो तरह के लोगों के लिए बनती है पहले वो जो विद्वान है और दूसरे वो जो धनवान है इसी तरह कि कई गजब की बिमारिया है और इन बिमारियों की जो जड़ है न वो हमारा अंदुश्वास और मेरे विचारों में जब तक इस तेश का युव अपनी सफलता के लिए मंदिरों में जा जाकर नारियल फोर्ड फोर्ड कर भगवान को रिश्वत लगाता रहेगा हमारे समाज का शिक्षित वर्गी बिल्ली के रास्ता काटने पर खड़े हो जाना अपने धर्म अपनी जाती को उचा मानकर दूसरों के धर्म की अवेलना कटता रहेगा तब तक ना तो इस तेश से अंदुश्वास कतम होगा और ना ही हमारा राष्ट निर्मान संबव होगा हमारी सस्किती हमारी सब भेता को दुनिया ने शीशन वाया है तो क्यूं आस्ता के नाम पर हमने अंदुश्वास फैलाया है मेरे विचारों में हमारा राष्ट निमान तब संबव होगा जब इस देश में महिलाओं की पूज़ा नहीं उनकी इज़त की जाएगी राष्ट निमान तब संबव होगा जब हम जाती का तरक्षन नहीं बल्कि समाजी स्च्टिकर्ण भबात करेंगे बलकि या नर्चन के लिए सरकाई स्कूल की चौकड़ पर कदम रखेगा और हमारा राष्ट निमान तब तक संभव नहीं होगा जब तक एक नाग एक नैतिक रूप से सटीन, चारित्रिक रूप से ब्रष्ट, मांसिक रूप से दिवाल्या, धार्मिक रूप से अंधा, रान अजय को बिए अपना काम पूरी मांदारी, पूरी महनत और पूरी लगन से करते हैं, जिनके बिना राष्ट निर्मान की कल्पना करना भी असंभव से लगता है, और आज इस मंच पर पूरी जिम्मेदारी के साथ, मैं भारत की बेटी ये कहती हूं, कि हमारा राष्ट निर कर प्यास करेंगे, क्योंकि हमारे देश की जिम्मेदारी नहीं है, हमें आगे ले जाने की, हमारी जिम्मेदारी है अपने देश को आगे ले जाने की, अपने रष्ट को आगे ले जाने की, अपने वतन को आगे ले जाने की, तो अंत मैं मैं बस यही कहना चाहूंगी, मेरा जहां से अच्छा हिंदू सिता हमारा हम बुल